सो फ्रेंड्स, ये मेरा Poco M3 है और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किस तरीके से आप अपने Poco M3 device को अपने स्मार्ट टीवी पे mirror कर सकते हैं। बट यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि अगर आप अपने Poco M3 को स्मार्ट टीवी पे mirror करना चाहते हैं तो आपको एक सेपरेट internet connection रिक्वायरमेंट होगा। अब यहाँ पे हम जियो फाई का यूज़ कर रहे हैं, इसी जियो फाई से मेरा टीवी भी कनेक्टेड है और मेरा Poco M3 भी कनेक्टेड है। आप किसी अदर फ़ोन के हॉटस्पॉट का भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आप चाहेंगे कि Poco M3 से हॉटस्पॉट इनेबल करके उसी से अपने टीवी को कनेक्ट करें और स्क्रीन mirror करें तो फिलहाल वो तरीका वर्क नहीं कर रहा है, भले ही आप गूगल होम ऐप का ही यूज़ क्यों ना करें। फिर भी हम आपको दो तरीका बताएंगे Poco M3 device को अपने स्मार्ट टीवी पे mirror करने का। कुछ प्रॉब्लम्स है उसके बारे में भी बात करेंगे, अगर Xiaomi India की तरफ से कोई देख रहा हो तो माइट भी उसको फिक्स किया जाना चाहिए। स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं TechScrew. Let's start. So friends, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा Nokia TV है और ये एक Android TV है। और अगर हम यहाँ पे बात करें internet connection का तो आप देख सकते हैं कि ये मेरे जियो फाई से कनेक्टेड है। और यहाँ पे हम अपने फ़ोन का स्क्रीन भी आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे आप क्लियरली जो है ना देख पाएंगे, यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि ये जो मेरा Poco M3 है ये भी उसी सेम जियो फाई से कनेक्टेड है जिससे मेरा टीवी कनेक्टेड है पीछे। I hope आपको दिख पा रहा होगा। तो दोनों को ही हम सेम इंटरनेट से कनेक्ट किए हैं। कनेक्ट करने के बाद सबसे पहले तो हम आपको प्रॉब्लम्स के बारे में बता देते हैं, थोड़ा सा ब्राइटनेस इंक्रीज कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो है ना न्यू वाला कंट्रोल सेंटर में आपको cast का ऑप्शन मिलता है। I hope आपको स्क्रीन में दिख पा रहा होगा cast का ऑप्शन। तो अगर आप इस cast के ऑप्शन पे टैप करते हैं, searching for near by devices का एक बॉक्स ओपन हो जाता है, बट कोई भी डिवाइस जो है ये फाइंड नहीं कर पाता है। सेम इंटरनेट से कनेक्टेड टीवी को भी ये फाइंड नहीं कर पा रहा है, जबकि पहले अपडेट के बाद, मतलब जब इस फ़ोन को हम बॉक्स से निकाले थे तो ये प्रॉपरली cast वाला फीचर वर्क कर रहा था, बट अभी ये वर्क नहीं कर रहा है। तो अगर पोको इंडिया या Xiaomi India की तरफ से कोई देख रहा है तो इस इशू को जो है अपडेट के थ्रू फिक्स किया जाना चाहिए। इसके अलावा अगर आपको स्क्रीन mirror करना है तो आपको सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में यहाँ पे हम पहले से ही वायरलेस टाइप करके रखें। सेटिंग में आपको जो है ना वायरलेस सर्च करना होगा। तो यहाँ पे हम वायरलेस सर्च करते हैं। तो यहाँ पे आप जैसे ही वायरलेस सर्च कीजिएगा ना तो आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएगा Wireless Display का। सबसे पहला वाला जो Wireless Display का है उस ऑप्शन पे हम जैसे ही टैप करेंगे तो यहाँ पे अगर Wireless Display डिसेबल रहता है तो आप इसको इनेबल करेंगे। जो भी टीवी या जो भी एक्सटर्नल डिस्प्ले सेम इंटरनेट से कनेक्टेड होगा वो यहाँ पे आपको क्लियरली जो है दिख जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम टैप करते हैं तो आप देख सकते हैं कि पीछे जो हमारा टीवी है उस पर सेम मेरे फ़ोन का जो स्क्रीन है वो mirror हो गया है और ये प्रॉपरली वर्क करता है। थोड़ा सा इसमें लैग डेफिनेटली है, बट ये स्क्रीन जो है mirror हो जाता है। और माइट भी ये जो थोड़ा सा लैग है मे बी मेरे internet connection के कारण हो सकता है। तो ये एक तरीका है आपके Poco M3 को अपने स्मार्ट टीवी पे mirror करने का।
इसके अलावा अगर हम यहाँ पे इसको डिस्कनेक्ट कर देते हैं ऊपर में, तो यहाँ पे हम अपने फ़ोन को जो है डिस्कनेक्ट कर दिए अपने स्मार्ट टीवी से, बट फिर भी अभी जो है मेरा टीवी और मेरा फ़ोन जो है सेम इंटरनेट से कनेक्टेड है। अब जो दूसरा तरीका है अपने Poco M3 device को टीवी पे mirror करने का, उसके लिए आपको क्या करना है, गूगल होम ऐप को ओपन कर लेना है। गूगल होम ऐप जो है आपको इसमें प्री इंस्टॉल्ड मिलता है Poco M3 में। तो यहाँ पे हम गूगल होम ऐप ओपन करते हैं। इसको आपको सेटअप करना होगा। जो भी टीवी जो है सेम internet connection से कनेक्टेड होगा, मतलब कि Poco M3 और आपका टीवी सेम internet connection से कनेक्टेड होगा, तो वो टीवी का नेम जो है यहाँ पे शो करेगा। अब इसके ऊपर टैप करेंगे, यहाँ पे वॉल्यूम लेवल शो कर रहा है, cast my screen पे टैप करेंगे और यहाँ पे cast स्क्रीन पे टैप करेंगे और उसके बाद आप देख सकते हैं कि ये जो मेरा टीवी है इस पे सेम स्क्रीन जो है वो mirror हो गया है जो मेरे फ़ोन पे है, और यहाँ पे भी उसी टाइप का लैग जो है हमको देखने के लिए मिल रहा है। बट जब फ़ोन को हम बॉक्स से निकाले थे उस समय cast का फीचर जो यहाँ पे कंट्रोल सेंटर में मिलता है ये वर्क कर रहा था, तो इसमें आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाता था एक्स्ट्रा। इसके अलावा ये फीचर ज़्यादा स्मूथ था Screen Mirroring का, जो अभी फ़िलहाल वर्क नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हल्का सा लैग डेफिनेटली है, बट ये जो Screen Mirroring का तरीका है ये वर्क कर जाता है। सो फ्रेंड्स, आप इस वीडियो में देखें दो तरीका अपने Poco M3 device को अपने एंड्रॉयड टीवी या अपने स्मार्ट टीवी पे mirror करने का। पहला तो आप गूगल होम ऐप से कर सकते हैं, या फिर आप सेटिंग में जाके Wireless Display सर्च कर लीजिएगा और उसकी मदद से आप कर सकते हैं। बट दोनों ही केस में आपका फ़ोन और आपका टीवी जो है सेम internet connection से कनेक्टेड होना चाहिए। इसके अलावा आप क्रोमकास्ट फीचर का भी यूज़ कर सकते हैं, और क्रोमकास्ट फीचर के लिए आपका फ़ोन और आपका टीवी सेम इंटरनेट से कनेक्टेड रहेगा तो भी वर्क करेगा, या फिर आप अपने फ़ोन के हॉटस्पॉट से अपने टीवी को अगर कनेक्ट करते हैं तो भी वर्क करेगा। बट क्रोमकास्ट फीचर को यूज़ करने के लिए आपके टीवी में बिल्ट इन क्रोमकास्ट होना चाहिए, या फिर आप एक्सटर्नल क्रोमकास्ट यूज़ कर रहे हो तो ये फीचर जो है वर्क करेगा। और क्रोमकास्ट का फीचर जो है वो सपोर्टेड ऐप्स के ही ऊपर काम करता है, लाइक नेटफ्लिक्स हो गया, यूट्यूब हो गया, हॉटस्टार हो गया, और भी जो ऐप्स क्रोमकास्ट फीचर को सपोर्ट करता है उसकी मदद से आप जो है ना उस डेडिकेटेड ऐप का स्क्रीन जो है वो अपने टीवी पे mirror कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल एक लिमिट में कीजिए। Poco M3 से रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी टॉपिक है, आप चाहते हैं कि हम उसके ऊपर वीडियो कवर करें, तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।